ये बात की सिसे छिपी नहीं है कि दिपिका और रंबीर कितने क्लोस थे दोनों के प्यार के परवाहन चर्णने की गवाई दे रहा था दिपिका की गर्दन पर बना आर्के का टैटू जो की रंबीर कपूर के नाम का शौट फॉर्म है लेकिन अब ये लव रिलेशन खत्म हो चुका है और शायद दिपिका रंबीर की हर निशाने हटा देना चाहती है दिपिका जब कांस फिल्म फेस्टिवल में ब्रैम पर दिखी तो उनकी गर्दन पर आर्के वाला टैटू नहीं था दिपिका की ये तस्वीर तेजी से वारिल हो रही है और फैंस उनसे पूछ रही है कि टैटू गाया कहा क्योंकि अगर टैटू हटाना संबभ होता तो दिपिका को आर के इनिशियल चिपाने के लिए फूल का डिजाइन का सहारा नहीं लेना पड़ता बताया जा रहा है कि टैटू कहीं गायब नहीं हुआ था बलकि दिपिका ने मेक अप के जरिये इससे छिपाया था ऐसो वो पहले भी बंग्लिदेश की एक सावन कंपनी के एड के लिए कर चुकी है हलाकि पिशली बार कांस के रेट कार्पेट एवन्ट पर दिपिका ने बड़े शौन से अपना आरके वाला टैटू दुखाया था वैसे इन दोनों ने दुनिया को दिखाया है कि ब्रेक अप के बावजूद लोग अच्छे दोस्त रह सकते हैं ब्रेक अप के बाद दोनों ने ये जवानी है दिवानी और तमाशा जैसी दो हिट फिल्में दी लेकिन अब लगता है कि दिपिका रंडवीर से जुड़ी हर बात को बुला देना चाहती है इंडिया बॉलिवूड वाइरल की रिपोर्ट